हेलो दोस्तों, my name is महिमा, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एनालाइज करने वाले हैं bank nifty और nifty 50 को। आज मैं आपको एक स्पेशल पॉइंट बताऊंगी bank nifty में अगर आप ट्रेड करते हैं, जिससे आपके लिए bank nifty में ट्रेड करना इजी हो जाएगा। तो इस वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो फ्रेंड देखिए, कल है एक्सपायरी, तो इस वजह से मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रह सकती है। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले हम bank nifty को कि किस तरह से जो है यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है मूवमेंट। तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर किस तरह से जो है bank nifty ने यहाँ पर मूव किया है। अगर हम आज की बात करें तो देखिए यहाँ पर bank nifty ने जो है यहाँ पर गैप डाउन ओपन किया और यहाँ से सपोर्ट लिया इसने। यहाँ पर मैं सपोर्ट का लेवल बना देती हूँ एक बार। तो इसका जो ये सपोर्ट का लेवल था वो था 38,554 का लेवल। यहाँ से देखिए सपोर्ट लेके इसने अप साइड की तरफ को मूवमेंट दिया। मूवमेंट देने के बाद यहाँ पर इसने रिजेक्शन को फेस किया है। रिजेक्शन का जो लेवल है यहाँ पर निकल कर आ रहा है वो है 38,952 का लेवल। यहाँ से मार्केट ने जो है रिजेक्शन फेस किया और फिर से डाउन साइड को मूव दिया और यहाँ पर इस लेवल से 38,640, 635 के लेवल से यहाँ पर फिर से सपोर्ट लिया और अप साइड की तरफ मूवमेंट हमें देखने को मिला है। तो अब हमें कल क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो हमारे लिए कल के लिए फ्लैट रेंज है, यहाँ पर मैं रेंज ड्रॉ कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये लेवल और डाउन साइड से ये लेवल, तो ये हमारे लिए फ्लैट रेंज होगी कल के लिए। अगर मार्केट इस रेंज में ओपन होता है तो देखिए फ्रेंड, अगर मार्केट इस रेंज में ओपन होता है और यहाँ पर जो है फर्स्ट हाफ में यहाँ पर मार्केट कंसोलिडेट कर जाती है, यानी यहाँ पर साइडवेज रहती है, उसके बाद अगर ब्रेकआउट करती है तो हमें एक अच्छा मूव अप साइड की तरफ या फिर हमें डाउन साइड की तरफ देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर अगर अप साइड की तरफ को मूवमेंट देखने को मिलेगा सेकंड हाफ में, तो चलिए यहाँ पर टारगेट देख लेते हैं क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो जो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा यहाँ पर फ्रेंड, थोड़ा सा अपने लेवल को एडजस्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास जो हमारा फर्स्ट टारगेट निकल कर आ रहा है, फर्स्ट टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल तक देख सकते हैं। लेवल होगा हमारा 39,297 का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। ये ब्रेक होता है तो फिर हम यहाँ पर सेकंड टारगेट हम जो है यहाँ पर thirty nine thousand thirty thirty nine thousand five hundred के लेवल तक हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हमारा सेकंड टारगेट होगा अप साइड की तरफ। तो ये हमारे दो टारगेट होंगे। यहाँ पर मैं प्राइस लेवल लगा देती हूँ। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल को देख सकते हैं। तो ये हमारे अप साइड के टारगेट होंगे। अगर ये डाउन साइड की तरफ को ब्रेक करता है फ्रेंड, यहाँ पर मार्केट कंसोलिडेट करता है और ये डाउन साइड की तरफ को मूव करेगा, तो फिर हम यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट देखेंगे। तो जो हमारे पास टारगेट होंगे यहाँ पर, तो जो हमारा टारगेट होगा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट यहाँ पर है ये लेवल नज़र आ रहा है यहाँ पर, तो फर्स्ट टारगेट हम इस लेवल तक देख सकते हैं। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, टारगेट होगा हमारा thirty eight thousand six hundred thirty six का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर ये भी ब्रेक हो जाता है तो फिर हम यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट इस लेवल तक देख सकते हैं। टारगेट होगा हमारा thirty eight thousand five hundred का लेवल। तो ये हमारे डाउन साइड के टारगेट होंगे। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। अगर मार्केट यहाँ पर ओपन होती है और इसके अंदर ट्रेड करती है फर्स्ट हाफ में, उसके बाद सेकंड हाफ में अगर ये जिस तरह भी ब्रेकआउट करेगा तो एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें यहाँ पर गैप अप या गैप डाउन की, तो यहाँ पर मैं ये लेवल ये इनको ड्रॉ कर, पहले इनको डिलीट कर देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर अगर गैप अप ओपन होता है, सपोज करिए मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ गैप अप, और गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ पर इस लेवल से अगर यहाँ पर इस लेवल पर सस्टेन करता है, यानी thirty nine thousand three hundred और 200 के बीच में मार्केट ओपन होता है गैप अप, और ये अप साइड की तरफ को मूव करता है और इस लेवल पर thirty nine thousand three hundred के लेवल पर सस्टेन कर जाता है, तब हम यहाँ पर अप साइड का मूव देख सकते हैं thirty thirty nine thousand five hundred के लेवल पर। तो अप साइड की तरफ हमें इस तरह से जाना है। अगर डाउन साइड की तरफ को ये ब्रेक करता है, यानी कि यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस को फेस करता है और डाउन साइड की तरफ को मूव करेगा, तो फिर हम यहाँ पर अपने इन टारगेट को देख सकते हैं। ये हमारा टारगेट होगा जहाँ पर इसने क्लोजिंग, सॉरी, जहाँ पर इसने जो हाई बनाया है वो बनाया है यहाँ पर इस लेवल पर, यानी thirty nine thousand one hundred twenty के आसपास जो है हमें टारगेट देखने को मिलेगा। ये ब्रेक होगा तो फिर डाउन साइड की तरफ हमें ये टारगेट देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड ये था आ, मेरा सिनेरियो गैप अप अगर मार्केट होती है। अगर हम यहाँ पर देखें गैप डाउन, अगर मार्केट यहाँ पर ओपन होती है thirty eight thousand six hundred thirty या फिर thirty eight thousand seven hundred के लेवल पर, अगर यहाँ पर इस रेंज के बीच में कहीं पर मार्केट ओपन होती है तो फिर थोड़ा सा हम वेट करेंगे और वेट करने के बाद यहाँ पर देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बना रहा है। अगर ये प्राइस एक्शन बनाते हुए अप साइड तरफ को मूव कर रहा है तो ये लेवल ब्रेक होगा, ब्रेक होने के बाद यहाँ पर सस्टेन करे और अप साइड तरफ को मूव करे तो हम यहाँ पर अप साइड के टारगेट देखेंगे। अगर यहाँ पर प्राइस एक्शन बनाते हुए डाउन साइड तरफ को मूव करता है तो फिर हम यहाँ पर इन टारगेट को देख सकते हैं। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस बैंक निफ्टी के लिए, किस तरह से मार्केट जो है फ्लैट ओपन होगा तो हमारे पास क्या टारगेट है। अगर डाउन साइड की तरफ यानी कि gap up sorry gap down open होता है तो फिर हमें किस तरह से वर्क करना है। अगर यहाँ पर गैप अप ओपन होता है तो फिर हमें किस तरह से वर्क करना है। तो फ्रेंड देखिए अभी मैंने जैसे आपको यहाँ पर अभी बताया था कि बैंक निफ्टी में आपको मैं एक इम्पॉर्टेंट जो है स्पेशल पॉइंट बताने वाली हूँ। तो स्पेशल पॉइंट ये है कि अगर आपको ये बड़े बड़े मूव जो है कैप्चर करने हैं तो बैंक निफ्टी के जो कंपोनेंट हैं, यानी निफ्टी बैंक के जो कंपोनेंट हैं, उन कंपोनेंट को आपको देखना होगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ वो कौन से कंपोनेंट है। तो बैंकिंग सेक्टर के जितने भी स्टॉक हैं, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे सारे स्टॉक है बैंकिंग के, यानी कि ये जो कंपोनेंट है निफ्टी बैंक के, इन सारे के जो मूवमेंट होते हैं उनका इफेक्ट हम हमें जो है यहाँ पर इंडेक्स में मिलता है। यानी कि यहाँ पर ये जो मूवमेंट मिलता है इन स्टॉक में जो कंपोनेंट है बैंक निफ्टी के, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें मूवमेंट देखने को मिलता है। तो जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो हमारे लिए कंपोनेंट है, तो देखिए यहाँ पर ये H D F C bank है, यहाँ पर ये एस बी आई है, और यहाँ पर ये कोटक है, और उसके बाद आई सी आई, और उसके बाद यहाँ पर ये एक्सिस। हमें ये जो है ये चार पांच बैंक हैं, इन पे नज़र रखनी है। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट बैंक है वो है देखिए यहाँ पर H D F C bank. तो H D F C bank पर आपको नज़र रखनी है कि H D F C bank किस तरह से मूव कर रहा है, किस तरह से जो है यहाँ पर अपने रेजिस्टेंस पर है, कहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, कहाँ पर रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। उसके अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पर जाएंगे इन लेवल्स पर तो यहाँ पर आपको मूवमेंट देखने को मिलेगी। सपोज करिए अगर यहाँ अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो देखिए यहाँ पर जब इस लास्ट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए H D F C bank ने इस अपना ये जिसका रेजिस्टेंस था यहाँ पर देखिए किस तरह से यहाँ पर जो है काफ़ी देर यहाँ पर रेजिस्टेंस को फेस किया और उसके बाद यहाँ पर ब्रेकआउट दिया। अगर आप यहाँ पर इसका लेवल देखेंगे तो यहाँ पर ये फिफ्टीन मिनट सॉरी यानी कि तीन बजे का यहाँ तीन बजे की ये कैंडल है। अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए तीन बजे की ये जो कैंडल है, ये आप मूवमेंट देख रहे हैं। तो जो मूवमेंट यहाँ पर आपको मिला है H D F C bank में, वही मूवमेंट आप यहाँ पर भी जो है कैप्चर कर सकते हैं। तो H D F C bank अगर जो है अगर आप ये कहें कि एक से दो पॉइंट मूव करता है तो यहाँ पर जो इंडेक्स है यानी कि बैंक निफ्टी जो है वो पंद्रह से बीस पॉइंट मूव करती है। तो इसके साथ ही साथ यानी कि H D F C bank के साथ में हमें और भी जो है दो, दो यानी कि ये जो तीन चार जो स्टॉक है कंपोनेंट है, इनको भी देखना है। जैसे एस बी आई अगर आप देखेंगे तो एस बी आई ने भी जो है यहाँ पर सपोर्ट किया, यहाँ पर जिस तरह से मूव दिया तो उतना वो मूव हमें यहाँ वहाँ पर जो है बैंक निफ्टी में भी देखने को मिला। अगर हम यहाँ पर देखें कोटक, तो कोटक में भी देखिए यहाँ पर फिफ्टीन मिनट पे जो है यहाँ पर कैंडल देखने को मिली, यानी कि यहाँ पर मूवमेंट अपसाइड को दिया। अगर हम आईसीआई देखें तो आज जो बैंकिंग को सपोर्ट कर रहा था डाउन स्टार्टिंग से ही मॉर्निंग से, तो देखिए ये आईसीआई बैंक ही था जो सपोर्ट कर रहा था, यानी कि अपसाइड की तरफ को मूव कर रहा था। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर नाइन फिफ्टीन की ये कैंडल, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसने मूवमेंट दिया। अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर इसी तरह से जो है यहाँ पर जिस तरह से यहाँ पर मूवमेंट हुई है उसी तरह से अगर आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर भी उसी तरह से मूव हुआ है। तो यानी कि आपको बैंकिंग के जो स्टॉक हैं, जो कंपोनेंट है इंडेक्स के, निफ्टी बैंक के, उन इंडेक्स पर भी आपको नज़र रखनी है कि किस तरह से जो है ये इंडेक्स कंपोनेंट है ये बिहेव कर रहे हैं। तो ये चार पांच बैंक हैं, इनको आपको देखना है कि ये किस तरह से मूव कर रहे हैं। अगर S D के H D F C bank upside को मूव कर रहा है, यानी कि ये जो चार पांच ये जो मैंने आपको कंपोनेंट बताए हैं, ये चार पांच अगर आप इन पर नज़र रखेंगे जिस तरफ को भी मूव कर रहे होंगे तो एक अच्छा मूवमेंट हमें इंडेक्स में भी देखने को मिलेगा।
तो फ्रेंड ये था स्पेशल पॉइंट। आप जो है निफ्टी बैंक इंडेक्स में यानी कि बैंक निफ्टी में अगर आप ट्रेड करते हैं, अगर आप जो है यहाँ पर बड़े मूव कैप्चर नहीं कर पाते हैं तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा अगर आप इन कंपोनेंट को देखेंगे कि किस तरह से ये बिहेव कर रहे हैं, इनका मूवमेंट किस तरफ को आ रहा है, कहाँ पर ये रिजेक्शन ले रहे हैं, कहाँ पर ये सपोर्ट ले रहे हैं, कहाँ पर ये अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ S B S B I को, तो देखिए यहाँ पर ये कैंडल आप देख रहे हैं, ये कैंडल है इलेवन फोर्टी फाइव की। अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो ये कैंडल आप देख रहे हैं इलेवन फोर्टी फाइव की, यहाँ पर इतना बड़ा मूव आया है, यहाँ पर ये एस बी आई, ये आप देख सकते हैं। तो इस तरह से हमें मूव देखना है कि किस तरह से जो है ये कंपोनेंट मूव कर रहे हैं। डाउन साइड तरफ को मूव करेंगे तो डाउन साइड की तरफ हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा, अगर अप साइड की तरफ को मूव करेंगे तो अप साइड की तरफ। अगर यहाँ पर आपको मेन जो देखना है बैंक, वो देखना है H D F C bank और S B I. H D F C bank और एस बी I अगर एक ही तरफ को जा रहे हैं, एक ही तरफ को मूव कर रहे हैं, तो एक फास्ट मूव आपको जो है इंडेक्स में देखने को मिलेगा। अगर ये दोनों अपोजिट हैं तो फिर जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं साइडवेज रहने की। I hope friend आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। कल आप इसे जो है ट्राई करके देखिएगा, इन कंपोनेंट्स को यानी फॉलो करिएगा जो मैंने अभी आपको बताया, आपको हेल्प ज़रूर मिलेगी फ्रेंड। तो चलिए अब देख लेते हैं हम nifty fifty को कि nifty fifty में कल हमें क्या ट्रेड देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए nifty fifty में अभी ये कल के लेवल्स लगे हुए हैं, तो आप देख सकते हैं किस तरह से जो है यहाँ पर निफ्टी ने जो है रिएक्ट किया है यानी परफॉर्म किया है। तो ये हमारे लिए देखिए, ये हमारे लिए फ्लैट रेंज थी, मार्केट इस रेंज को ब्रेक नहीं कर पाई और इसी रेंज के अंदर आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर निफ्टी ने जो है यहाँ पर परफॉर्म किया है। तो चलिए देख लेते हैं अब हम कल के लिए लेवल्स। तो इन लेवल्स को हम यहाँ पर डिलीट कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं और नए लेवल्स यहाँ पर हम लगाते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर थोड़ा सा इनको जूम कर लेती हूँ। तो फ्रेंड देखिए मार्केट जो है यानी कि निफ्टी जो है यहाँ पर वॉलेटाइल रही और साइडवेज रही। तो अब हमारे लिए जो यहाँ पर रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है, यहाँ पर कल के लिए जो हमारे पास रेजिस्टेंस है यहाँ पर है resistance seventeen thousand six hundred twenty six six का लेवल। तो हमें ये लेवल ध्यान में रखना है। रिजेक्शन यहाँ पर जो है देखिए यहाँ पर रिजेक्शन को फेस किया हुआ है, यहाँ पर देखिए रिजेक्शन को फेस किया फर्स्ट टाइम, यहाँ पर second time, third time, fourth time, यानी कि इसी लेवल के आसपास से अगर मार्केट यहाँ पर ओपन होता है, यहाँ पर ओपन होने के बाद ये अपसाइड तरफ को मूव करता है और यहाँ पर 17,626 का लेवल ब्रेक होता है, तो हम यहाँ पर अपसाइड का मूवमेंट देख सकते हैं। तो जो हमारे पास टारगेट होंगे यहाँ पर, तो हम इस गैप तक जो है अपने टारगेट को देख सकते हैं निफ्टी में 17,725 के लेवल तक। तो ये हमारे टारगेट होंगे और ये भी अगर ब्रेक हो जाता है यहाँ पर तो फिर हमारा जो नेक्स्ट टारगेट होगा यहाँ पर हम इस लेवल तक देख सकते हैं। लेवल होगा हमारा 17,800 का लेवल। तो ये हमारे अपसाइड के टारगेट होंगे।
nifty में। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल तक देख सकते हैं। अगर डाउन साइड की तरफ आना है तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर डाउन साइड की तरफ अगर मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन दिखाऊं तो देखिए यहाँ पर ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन बन रही है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है। अगर मार्केट यहाँ पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद ये डाउन साइड तरफ को मूव करता है तो फिर हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड बना सकते हैं। तो जो हमारे पास टारगेट निकल कर आ रहे हैं फ्रेंड यहाँ पर देखिए इस लेवल तक ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 17,525 का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। क्योंकि फ्रेंड देखिए यहाँ पर ये मार्केट ने आज जो है इसी रेंज के अंदर मूव किया है, तो ये इस रेंज तक जो है हम अपना टारगेट देख सकते हैं, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट हम यहाँ पर डाउन साइड तरफ जो देखेंगे, सेकंड टारगेट हम फिर हमें यहाँ पर इस लेवल तक देखने को मिल सकता है 17,453 के आसपास का लेवल होगा। और ये भी अगर ब्रेक हो जाते तो फिर हम नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर इस लेवल तक जो है यहाँ पर सोच सकते हैं 17,343 के आसपास का लेवल। तो ये हमारे डाउन साइड के टारगेट होंगे। तो यहाँ पर मैं लेवल लगा देती हूँ, तो यहाँ पर ये हमारा टारगेट हो जाएगा और सेकंड टारगेट यहाँ पर हम इस लेवल को देख सकते हैं। तो सबसे अच्छा ट्रेड तो फ्रेंड यही होगा कि यहाँ पर मार्केट जो है साइडवेज रहे और उसके बाद ब्रेकआउट जिस तरफ को करेगा एक अच्छा मूव हमें देखने को मिलेगा। अगर अब हम जो है यहाँ पर बात करें गैप अप या गैप डाउन की, तो देखिए फ्रेंड अगर मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन होता है इस लेवल पर गैप अप ओपन होता है और अगर यहाँ पर इस लेवल के नीचे हमें जो है यहाँ पर कोई निगेटिव कैंडल मिलती है डाउन साइड की तरफ, यानी कि डाउन साइड तरफ को मूव मिलता है, तो फिर हम ये टारगेट को देख सकते हैं। या फिर यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट करेंगे प्राइस एक्शन किस तरह से बना रहा है। अगर ये प्राइस एक्शन बनाते हुए डाउन साइड तरफ को आ रहा है तो फिर हम डाउन साइड की तरफ के अपने टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। हो सकता है अगर मार्केट यहाँ पर ओपन हो तो इस लेवल पर जो है सपोर्ट बना के अप साइड तरफ को मूव करें, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें गैप अप की, अगर मार्केट यहाँ पर कहीं पर ओपन होता है गैप अप और यहाँ पर अगर कोई निगेटिव कैंडल मिलती है या डोजी कोई निगेटिव कैंडल या जैसे शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल, तो फिर हम यहाँ पर डाउन साइड का मूव देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस लेवल तक अपने टारगेट को देख सकते हैं। या फिर हो सकता है यहाँ पर मार्केट गैप अप ओपन हो होने के बाद डाउन साइड की तरफ आए, फिर से यहाँ से इस लेवल से सपोर्ट लेके फिर से ये अप साइड तरफ को मूव दे। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं मार्केट, क्योंकि बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। आप देख सकते हैं किस तरह से जो है मार्केट बिहेव कर रहा है। तो फ्रेंड ये था मेरा एनालिसिस nifty के लिए। देखते हैं मार्केट कहाँ पर ओपन होगा, गैप अप या गैप डाउन, उसके अकॉर्डिंग हम जो है वर्क करेंगे। सो फ्रेंड वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको अपने दूसरे चैनल के बारे में बताना चाहती हूँ। ये मेरा दूसरा चैनल है, ये मेरे बच्चों के नाम से है, अक्षत वर्तिका ब्लॉग। तो आप इस चैनल को भी जाकर देख सकते हैं और इसके इसको जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर जो बच्चे जो मूवमेंट करते हैं, छोटी छोटी यानी फ़नी मूवमेंट, वो मैं यहाँ पर अपलोड करती हूँ। तो फ्रेंड इस चैनल को भी आप जो है अपना सपोर्ट करिए, प्यार दीजिए इस चैनल को और हमारे बच्चों को जो है सपोर्ट करिए। सो फ्रेंड्स मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friends good bye and thanks for watching.